धुल लिए हैं और मैं कर रही हूँ डिनर की तैयारी। तो डिनर की तैयारी में आ, ऐसा कुछ खास नहीं है जो मैं आपके साथ शेयर करूँ, बट हाँ एक चीज़ है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो आज मैं बनाने वाली हूँ Salsa Dip. तो उसकी जो रेसिपी है वो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो मैंने सोचा थोड़ी बात भी कर लूँ। गाइस बस एक ही चीज़ कहनी है कि मेरे चैनल को आप लोग अगर सब्सक्राइब करते हैं तो रोज़ आपको नई नई टिप्स या तो लाइफस्टाइल से रिलेटेड या फिर टेक्निकल से रिलेटेड या फिर आपको हेल्थ से रिलेटेड या मेरे लाइफस्टाइल से रिलेटेड, रेसिपी से रिलेटेड आपको ज़रूर देखने को मिलेगी। रोज़ एक वीडियो ज़रूर आएगी जो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। तो प्लीज़ अगर आप सब्सक्राइब करते हैं मेरे चैनल को तो अनसब्सक्राइब तो पहले मत कीजिए, और अगर सब्सक्राइब, अगर मेरे वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं तभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे आगे लेके जाइए। और मैं कोशिश यही करूँगी कि मैं रोज़ नई नई कुछ ना कुछ टिप्स लेके आए जो आपके आपके लिए हेल्पफुल हो, चाहे वो टेक्निकल हो या लाइफस्टाइल से हो, हेल्थ से रिलेटेड हो या रेसिपी से रिलेटेड हो। तो गाइज़ यही उम्मीद करती हूँ। और अभी मैंने आपके साथ किचन की एक टिप्स शेयर करनी थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही थी, बट वो वीडियो शायद नहीं हो पाया, शूट नहीं हो पाया, शायद वो डिलीट हो गया। तो मैं आपको बता दूं कि जब भी आप बर्तन साफ़ करते हैं ना, तो बर्तन साफ़ करने के बाद तो आप जो सिंक साफ़ करते हैं उसके लिए थोड़ा सा सोडा यूज कीजिए। सोडा यूज करने से क्या होता है ना, सिंक बिल्कुल बिल्कुल साफ़ हो जाती है। और मैं क्या करती हूँ, गीज़र में, ये मेरा गीज़र लगा हुआ है, जैसे मैंने आपको पहले भी दिखाया था, ये मैंने किचन में गीज़र लगाया हुआ है, इसलिए इसका पानी मैं बिल्कुल गर्म कर देती हूँ और बहुत जितना भी वाटर होता है वो मैं रनिंग टैप छोड़ देती हूँ थोड़ी देर के लिए, वेस्ट नहीं करती हूँ वाटर में, थोड़ी देर के लिए छोड़ देती हूँ ताकि जो भी बैक्टीरिया वगैरह या जो भी गंदगी हो सिंक के जो पाइप में होती है वो सही हो जाए, साफ़ हो जाए, इसलिए छोड़ती हूँ उस पानी को खुला हुआ और ज़्यादा देर नहीं छोड़ती। इस चीज़ को आप लोग इशू मत बनाइएगा कि मैं वाटर वेस्ट करती हूँ। मैं बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ और बहुत बचा बचा के काम करती हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि एक दिन भी बिना बिना पानी के हम नहीं रह सकते हैं, तो इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा ही करके यूज़ करती हूँ। बाकी अभी मैं आपके साथ शेयर करूँगी सालसा की रेसिपी। Salsa Dip बनाने वाली हूँ, जो आपके घर में जो भी चीज़ें हैं उसके साथ ही आप बना सकते हैं। बहुत ही ईजी है, चाहे तो आप उसको पराठे के साथ यूज़ कर सकते हैं या फिर चाहे तो आप नाचोस वगैरह के साथ यूज़ कर सकते हैं। तो आपकी मर्ज़ी है कि आप किसके साथ यूज़ करना चाहते हैं, बट रेसिपी बहुत तगड़ी होने वाली है, तो बने रहिए मेरे साथ। और चलिए फिर मैं बनाने के लिए रेडी करती हूँ, सब कुछ रेडी करके ही आपको बताऊंगी, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, फिर आप लोग देखते नहीं हैं, बीच में स्किप करके भाग जाते हैं। तो इस बार भागना नहीं है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और शेयर भी करना है, कमेंट भी करना है और कनेक्टेड रहना है।
सो गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैं किचन के कामों में लगी हुई हूँ। किचन में थोड़ा सा काम रह गया था। एक्चुअली ना, जो लंच किया था वो बर्तन थोड़े से पड़े हुए थे मेरे, तो भी बेटा खेलने गया था तो मैंने सोचा किचन को अच्छे से साफ़ ऑफ कर लूँ, क्योंकि वो घर में रहता है तो उसका कुछ ना कुछ चलता ही रहता है। और खेलने भी मैं अपने सोसाइटी के ही पार्क में भेजती हूँ, जहाँ पर मेरे सोसाइटी के ही बच्चे होते हैं और कहीं बाहर के बच्चे अलाउड नहीं है। तो इस वजह से मैं थोड़ी देर के लिए भेजती हूँ, क्योंकि घर में पूरे टाइम रह के बच्चे भी बिल्कुल ही चिड़चिड़े हो जाते हैं, इसलिए मैं थोड़ी देर के लिए भेज देती हूँ। और ये देखिए, मैं अपना जो भी मैंने सोल्यूशन बनाया था किचन साफ़ करने का, उसी से मैं कर रही हूँ। तो चलिए फिर मैं आपसे शेयर करती हूँ सालसा की रेसिपी।
लिए मैं
सालसा की रेसिपी बनाने के लिए गाइस कुछ नहीं चाहिए, जो भी आपकी चीज़ें अवेलेबल हैं घर में वो होती हैं, ऑलमोस्ट सबके घर में ही होती हैं। उन्हीं चीज़ों से मैं बनाऊँगी आज Salsa Dip. बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अमेजिंग फ्लेवर वाला होता है ये। और ये देख रहे हैं गाइज़ यहाँ पे जो मेरे टमाटर है ना, वो थोड़े से मतलब येलोइश कलर में है, रेड नहीं है ये। तो हो सकता है कि सालसा की जो कलर है वो थोड़ा सा रेड ना आ पाए, बट इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि जो उसका फ्लेवर है वो बिल्कुल वैसा ही आएगा। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं दो प्याज और दो टमाटर, दो हरी मिर्च लिए मैंने, आधा नींबू लिया है और कुछ कलियाँ मैंने ली हैं लहसुन की। तो इसमें करना क्या है, आप अपने अकॉर्डिंग ही मिर्च ले सकते हैं जैसे आपको पसंद है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगी, एक प्याज और एक टमाटर को मैं अच्छे से रोस्ट कर लूँगी, वो भी गैस पे ही करूँगी और फोक के सहायता से आप कर सकते हैं और जैसे भी आप उसको कर सकते हैं। बाकी लहसुन की कली को भी मैंने पैन में यहाँ पे ऐसे सूखा ही भून लिया है और टमाटर को भी ऐसे ही कर लिया है। और उसके बाद क्या करेंगे, इसको ये देखिए कैसे वो हो रहा है, ये ऐसे भून भान भून के और फिर उसके बाद ये करेंगे यहाँ पे हम इसको मिक्सर में डाल दिया मैंने। देखिए टमाटर जो है, टमाटर का जो मैंने स्किन है उसको भी नहीं निकाला क्योंकि उससे जो जो जली हुई वो है ना, उसकी स्मोकी फ्लेवर आता है। इस वजह से ही इसको मैं आग पे सेक के बनाती हूँ ताकि जो Salsa Dip की स्मोकी जो फ्लेवर है वो इसी से आता है। तो इसके लिए अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ, इसमें मैंने ऐड कर लिया है प्याज, टमाटर और लहसुन, और इसमें मैं कश्मीरी मिर्च को ऐड करने वाली हूँ। चाहे तो आप मिर्च को ऐड कर लीजिएगा सूखी या सॉरी साबुत या फिर ऐसे ही पाउडर में। और ये मैंने डेढ़ चम्मच लिया है और उसके बाद मैं इसको कर लूँगी, पीस लूँगी। पीसने के बाद ये रेडी हो जाएगा। अब ये जो मैंने यहाँ पे एक प्याज और एक टमाटर को अच्छे से चॉप किया था, उसमें मैं इस जो बनाई है मैंने स्मोक की फ्लेवर देने के लिए जो पेस्ट बनाया है मैंने, वो इसमें मैंने मिला दिया है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसमें मैंने एक प्याज और एक टमाटर को अच्छे से फ़ाइन चॉप कर लिया था और मिर्च को भी अच्छे से फ़ाइन चॉप कर लिया था। उसमें मैंने मिलाया जो मैंने प्याज पकाए थे आग पे, प्याज और टमाटर लहसुन, उसको मैंने पीस के इसमें वो मिलाया है। और एक चीज़ याद रखिएगा, जब भी आप वो जो टमाटर और प्याज आप वो कर रहे हैं ना, उसको पानी डाल के मत कीजिएगा। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर मिक्स कर रही हूँ मैं यहाँ पे। काली मिर्च से थोड़ा सा तीखापन आ जाता है, तो ये मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ सॉल्ट। सॉल्ट आप या तो सफ़ेद नमक ले सकते हैं या फिर आप ले सकते हैं सेंधा नमक। और फिर उसके बाद में टैंगी थोड़ा सा फ्लेवर लाने के लिए मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ टोमेटो सॉस, जो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे। और उसके बाद हम करेंगे इसको अच्छे से मिक्स। बस इसी सब्ज़ी चीज़ों से बन सकता है आपका। और यहाँ पे मैंने ऑलिव एक सॉरी आधा नींबू का रस भी मिलाया है। और ये जैसा कि आपको दिख रहा है, मैंने आधा ही नींबू लिया है। आपको जिस क्वांटिटी में जितना टमाटर और जितना प्याज ले रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप मिक्स कीजिएगा। और अच्छे से इसको मैं मिक्स करूँगी बढ़िया करके। अच्छे से मिक्स करने के बाद मिल जाने पे ना सबका फ्लेवर मिल जाएगा एक साथ। तो ये मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद इसमें एक चीज़ और ऐड ऑन करना है जो है आ, आ, क्या है वो olive oil sorry olive oil को अब मिक्स करेंगे इसमें। पहले तो ये दिखा रही हूँ मैं कि कैसा इसका फ्लेवर आया है, बहुत रेड नहीं आया। ये ऑलिव ऑयल को मिक्स कीजिए इसमें और मिक्स करने के बाद उसके बाद फिर से इसको अच्छे से मिलाइए। मिलाने के बाद ये आपका जो सेल Salsa Dip है वो रेडी हो चुका है। आप तो गाइस देखिए कितने कम चीज़ों से ही आप बना सकते हैं। इसको आप सैंडविच में भी यूज़ कर सकते हैं और इसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं पराठे वराठे कुछ भी यूज़ कर सकते।